तो यही है वो पानी वाला मटन जो कि 1000 रुपये में 1 केजी मिलता है Jaiswal hotal में। तो आइए जब भी यहाँ तो ये पहले ट्राई कीजिए।
Good morning guys, welcome back to my new vlog. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। तो फिलहाल सावन ख़त्म हो गया है। मैं फर्स्ट टाइम 2 महीने मतलब नॉनवेज नहीं खाया हूँ। पहला बार ऐसा हो रहा है कि 2 महीने कुछ भी नहीं मिला है। तो आज अब बर्दाश्त से बाहर है, तो अभी चलते हैं मोतिहारी की तरफ, देखते हैं कौन सा होटल खुला है। I hope Jaiswal खुला होगा, तो अगर जैसवाल खुला होगा तो जैसवाल में चलेंगे।
तो फाइनली गाइज निकल गए हैं और आज सावन उतरा है। मतलब जो खुशी चेहरे पे है ना वो अलग है, आपको मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकता कि कितना खुश हूँ। गांव से गाड़ी निकालो तो बहुत दिक्कत होता है, मतलब डर लगता है कोई बच्चा सामने ना आ जाए, कोई बकरी सामने ना आ जाए। ये देखो, देख रहे हैं, इसी चीज़ का डर है आज। तो हाईवे पे चलते चलते बात करने का मज़ा अलग होता है। तो अभी हमें ऐसा जगह आपको ले चल रहे ना जहाँ मतलब बताऊँ तो 50 किलोमीटर से लोग आते हैं खाने के लिए, झोपड़ी वाले जगह पे। इसका ब्लॉग मैं पहले एक बार बनाया था, लेकिन वो बहुत स्टार्टिंग टाइम में बनाया था, तो शायद आप लोग नहीं देखे होंगे वो ब्लॉग, क्योंकि बहुत पीछे सब में है वो। तो आज हम फिर से वहीं चल रहे हैं। अगर वो शॉप इन केस बंद रहा तो हम सीधे वहाँ से लेफ्ट लेंगे और सीधे चलेंगे मोतिहारी। और मोतिहारी का वो जगह जहाँ पे है आपको जैसवाल मटन, यानी कि Champaran meat house का जो उत्पत्ति हुआ था उस जगह पे। अगर वो शॉप बंद रहा तो, अगर खुला रहा तो भाई वहाँ तो आपको घर वाले मज़े मिल जाते हैं ना, तो घर वाला मज़ा तो चाहिए ना यार। ये देखो इतने छोटे छोटे खरगोश जा रहे हैं। <laughs> तो अभी पहुंच गए हम पीपरा कोठी, और पीपरा कोठी से जब 1 किलोमीटर मैं लेफ्ट लूँगा, यानी मोतिहारी मुजफ्फरपुर वाले रोड में, उसी रोड में वो साव जी का होटल है झोंपड़ी वाला, जहाँ रुकना है अपने को। अगर आप इधर से आते हैं पटना साइड से मुजफ्फरपुर होते हुए, तो आप जब भी पीपरा कोठी आइए, पीपरा कोठी से 1 किलोमीटर आगे जाइएगा, 1.5 किलोमीटर, तो आपको वो मिल जाएगा शॉप। देख लीजिए, राइट साइड ये चला जाएगा मुजफ्फरपुर और लेफ्ट साइड जाएगा मोतिहारी। तो अपने को चलना है मोतिहारी साइड में।
बंद है शायद, बंद है शायद। यशन जायसवाल मीट ये खुला है, लेकिन भीड़ अभी है नहीं उतना। ओ सेट, ओ सेट, चना वाला साव जी बंद है, अभी खुला भी नहीं है। और इधर देखिए आप, बस यहाँ वही चीज़ मिलता है। तो अब चलते हैं सीधे मोतिहारी की तरफ, क्योंकि लास्ट वही एक ऑप्शन बचा है अपने पास। 15 किलोमीटर और गाड़ी चलेगी, लेकिन चलेंगे अब सीधे जायसवाल में। गांधी आश्रम मोतिहारी 9 किलोमीटर और MS college 9.5 kilometre, Valmiki Nagar 157 kilometre. भाई मस्त जगह है वाल्मीकि नगर भी। अगर बिहार में कुछ घूमना है, एडवेंचरस करना है, तो आप वाल्मीकि नगर चले जाइए नवंबर दिसंबर में। उसका भी ब्लॉग हम डाल रखे हैं, पिछले ही साल गए थे। तो आप नवंबर दिसंबर में चले जाइए और फिर देखिए सीन वहाँ का। भाई ओपन फॉरेस्ट है वाल्मीकि नगर में, ओपन फॉरेस्ट। आप अगर सफारी से घूमते हैं तो आप खुद के रिस्क पे घूमते हैं, आपको बाघ शेर कुछ भी खा जाएगा, इसका कोई गारंटी नहीं है और इसका कोई जिम्मेदार भी नहीं है। ऐसा सीन है वहाँ पे। तो finally welcome to Motihari town. और यहाँ से 2 किलोमीटर और है Jaiswal hotal, जो कि छतौनी में है। तो Jaiswal hotal देखिए गाड़ियाँ कितनी लगी हुई हैं, आप देख सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ चलते हैं, अंदर गाड़ी लगाते हैं पहले। अभी पानी वाला मटन नहीं तैयार हुआ है, हो रहा है।
ये देखिए इतना थोड़ा कम कम बनता है पानी वाला मटन, क्या सर? हाँ एकदम थोड़ा थोड़ा दोनों में चढ़ा हुआ है ये, मत हाँ आधा आधा केजी है। और ये सबसे मतलब बेस्ट चीज़ है और सबसे ज़्यादा फेमस है अभी यहाँ का। तभी हम भी खाएंगे, तैयार होता कितना देर लगेगा टाइम? यहाँ देखिए इसमें आपको सिर्फ चुस्ता दिख रहा है अभी, और मटन वगैरह बाद में डलाएगा।
तो यहाँ पानी वाला मटन का 1000 रुपये है केजी, और जब आप हांडी ahuna mutton में जाएंगे तो आपको 1200 रुपये का ahuna mutton पड़ेगा 1 केजी। और अभी जो तैयार हो रहा है ये मटन स्टो तैयार हो रहा है भाई। तो यहाँ जो मटन स्टो तैयार होता है वो पहले ऐसे ही तैयार होता है। पहले उसके पूरे ग्रेवी को चूसता उस्ता के साथ पूरा फ्राई कर लिया जाता है, फिर मटन डाल के उसको पकाया जाता है। इनका एक अलग फ्लेवर है, वो फ्लेवर आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, पूरे बिहार में इसका फ्लेवर नहीं मिलेगा, क्योंकि मसाला भी इनका अपना खुद का आता है, वही डालते हैं। वो भाई अभी सही लग रहा है जब पूरा एकदम, अब जब बन के तैयार होगा तब लगेगा मस्त।
तो इधर को मिलता है आपको बस वो हांडी वाला मटन जो कि अभी तैयार हो रहा है वो भी, और शायद अंदर से तैयार करके आ रहा है, इसलिए यहाँ भी ये सब चीज़ उपलब्ध। और इधर इसका जो सेटिंग है पूरा इधर बनाया हुआ है, ये देखो यहाँ पे पूरा सेटिंग बनाया हुआ है handi mutton का। ये सब तैयार है, ये सब रेडी है। हाय गर्मी गर्मी तो बहुत है, हल्ला भी यहाँ बहुत हो रहा है, लेकिन अभी हम पानी वाला मटन रेडी हो रहा है तो वो 250 अभी अपना बोल दिया है। कितना? अच्छा ठीक है, एक पानी का बॉटल दे दीजिए। हाँ नहीं, थोड़ा ठंडा दे दीजिए। तो अभी पानी मंगाते हैं, पानी पियेंगे और जब पानी वाला मटन आएगा वो हम आपको दिखाएंगे, वो सबसे फेमस डिश है यहाँ का। उसके बाद फिर खाएंगे मटन चावल। साहब तो यही है जो मटन पानी वाला, इसको बिल्कुल पानी में बनाया जाता है, इसमें आपको थोड़ा सा भी कोई इशू नहीं होने वाला है, मतलब मज़ा आ जाता है खा के। तो जब भी आइए पानी वाला मटन यहाँ मोतिहारी में जायसवाल में ज़रूर ट्राई कीजिए, मतलब आपको कितना भी खा जाइए कोई दिक्कत नहीं होगा और मज़ा भी आपको पूरा आएगा ये खा के।
तो पानी वाले मटन का समाप्ति करके अब हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है वो आप सामने देख रहे हैं, ये है हमारा ahuna mutton. और ahuna mutton यहाँ आपको 1200 रुपये पड़ता है पर केजी, आपको जैसा कि हम बताएं। तो अब थोड़ा सा ये भी ट्राई करते हैं, इसका टेस्ट कैसा है। देखने में तो भाई बवाल लग रहा है एकदम।
हेलो सर, कैसा लगा खा के यहाँ?
अरे मस्त, मजा आ गया एकदम। तो लोकल के है, मोतिहारी के हैं।
कहाँ के रहने वाले हैं आप? अरे तो मोतिहारी वालों का सीन वो पहाड़ वाला है ना कि अरे आप दूसरे शहर से आते हैं हमारे यहाँ खाना खाने, हम तो यहाँ रहते हैं खाने के लिए,
लेकिन यहाँ पे स्पेशल ahuna mutton बहुत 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 अच्छा, बहुत अच्छा है।
मतलब सुपर है। और ये जो इसका फेमस आइटम है ये पानी वाला मटन, वो भूजा के साथ खाने में मज़ा आ जाता है।
हाँ, पानी वाला तो और बढ़िया है एकदम। हाँ हाँ, यहाँ पे champaran meat house कहीं भी।
ये इसका चीज़ तो जो उत्पत्ति हुआ था यहीं से हुआ था, जायसवाल से।
और यहाँ का जो फ्लेवर है ना, आपको कहीं नहीं मिलेगा, यहीं पे मिलेगा एकदम प्योर फ्लेवर।
हाँ चलिए, बहुत मज़ा आया खा के, हम भी खा के निकले अभी जस्ट। तो अभी फील हो रहा है कि हाँ अब आपको जहाँ जंग लड़वाना है ले चलिए, लड़वाइए जंग। आँख पे बहुत धूप पड़ रहा है, नहीं नहीं पहनेंगे तो। अब यहाँ से फिर निकलते हैं और गाड़ी में डलवाएंगे फ्यूल, क्योंकि फ्यूल बिल्कुल भी नहीं है गाड़ी में।
तो चलिए फिर खा पी के निकल गए हम यहाँ से, और इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, हम फ्यूल डलवा लेंगे गाड़ी में, आप टेंशन ना लीजिए। और इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।